आम वात, आम लोगों की वाट लगाने वाला वात, इसे ऐसे बोल सकते हैं। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं ऐसी बीमारी के बारे में जिसमें लोगों को जोड़ों का दर्द होता है और भयंकर दर्द होता है, और उस दर्द के लिए वो फिर कोई भी चिकित्सा कराने जाते हैं, वहाँ पे तेल वेल सब कुछ लगा लेते हैं, बट उनका दर्द बढ़ते ही चला जाता है। बहुत बार क्या होता है, आपको जोड़ों में दर्द होता है, आप जाते हो, कोई एक तेल उठा के लाते हो, सुनते हो कि भाई तेल मालिश तो अच्छी होती है और दर्द तो वात के कारण होता है, तो ठीक है चलो तेल लाओ लगा लो। जैसे ही वो तेल लगाते हैं दर्द और बढ़ जाता है, या जैसे ही कुछ खाते हैं तो दर्द बढ़ जाता है। इस तरह की जो तकलीफ होती है उसे आयुर्वेद में आमवात बोला जाता है। तो ये आम प्लस वात, आमवात ये है क्या, होता क्यों है, उसके लिए क्या प्रॉपर इलाज कराना चाहिए और क्या-क्या चीज़ें आप घर पे कर सकते हैं, पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Mishraveda इस चैनल पे, जहां हम बात करते हैं शुद्ध आयुर्वेद के बारे में। और आज का टॉपिक है आम लोगों की वाट लगाने वाला एक जो बीमारी है जिसे आमवात बोलते हैं। ये होता क्यों है उसके पहले चलो एक केस से मैं इसको शुरू करता हूँ। मेरे पास एक केस आया, वो था तेरह जनवरी 2023 को, राजस्थान की एक महिला जिनकी एज 54 ईयर एज, ठीक। उनकी देखिए तकलीफ़ क्या है, उनको तकलीफ़ है फुल बॉडी में दर्द होता है, ठीक है, और पेट उनको साफ नहीं होता है। सुबह के समय उनको दर्द ज़्यादा होता था और ठंडी से दर्द ज़्यादा होता था, ये तकलीफ़। फिर उन्होंने बोला था कि ब्रेस्ट के नीचे जो उनका जो ब्रेस्ट मतलब एरिया है वहाँ पे हमेशा जलन होती थी, भूख नहीं लगती थी, प्यास नहीं लगती थी, स्किन ड्राई थी, हाइपोथायरॉयडिज्म था, पेट में हमेशा गोला जैसे लगता था और सूनापन था, ये एक तकलीफ़। फिर बोलते हैं यूरिन हमेशा येलो होता था, कफ बहुत बनता था, जीभ फटती थी और उनको पंजों में जो सूनापन है इस तरह की तकलीफ होती थी। उनका जो वजन था वो अराउंड 42 केजी के आसपास होगा। अब ठीक है 42 किलो वजन है, उनके घर वालों ने बोला कि उनकी हाइट 5-6 के आसपास है, वजन भी कम होते जा रहा है, भूख नहीं लगती है, दर्द हो रहा है। ये सुन के लोग क्या करेंगे या ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि ठीक है दर्द वर्द हो रहा है तो आप काम करो कि रोज़ शरीर पे तेल लगाना चालू करो और शरीर कमज़ोर है तो दूध पीना चालू कर दो। यहीं से प्रॉब्लम चालू होती है। ये अगर ये इन पेशेंट ने पहले तेल लगाया था और जब जब ये तेल लगाते थे इनका दर्द और बढ़ जाता था, इनकी तकलीफ़ और बढ़ जाती थी। क्यों? वात के लिए तो आयुर्वेद में बोलते हैं कि तेल लगाना चाहिए, तेल लगाने से दर्द अच्छा हो जाता है, बट यहाँ पे तेल लगाने से दर्द क्यों बढ़ रहा है? तो इसका कारण है आमवात। आमवात दो शब्दों से बना हुआ है, आम प्लस वात। आम मतलब जो आप खाना खाते हो वो खाना हजम नहीं होता, वो खाना हजम ना होने के कारण जो भी विष बनता है, जो भी टॉक्सिन्स बनते हैं, वो उनको क्या करती है वायु ले जाके जहाँ जहाँ श्लेष्म स्थान, मतलब जहाँ जहाँ आपके जोड़ है और उन जोड़ों के बीच में क्या है, जगह है। आपके जितने भी जॉइंट्स हैं वो कफ और वात के एरिया है, ठीक। तो जहाँ जहाँ आपकी संधियाँ हैं, जॉइंट्स है, वहाँ पे उन टॉक्सिन्स को इकट्ठा करती चली जाती है और ऐसे लोगों को सुबह उठने पे भयंकर दर्द होता है। सुबह मतलब ऐसे लगता है कि उठना उनके लिए मतलब प्राण निकल जाएगा, इस लेवल का दर्द उनके शरीर में होता है। ये लक्षण है आमवात का। तो आप में से जिन भी लोगों को सुबह उठने पे तकलीफ होती है, एक्टिविटी करने से अच्छा लगता है, भूखे रहते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, पर जैसे ही खा लिया तकलीफ बढ़ जाती है या कोई भी चीज़ खाते हैं तो पाचन नहीं होता और उसके कारण दर्द होता है, ये है आमवात। ये आपको आमवात की बीमारी है। अब पहले जानते हैं कि ये जो इतनी सारी प्रॉब्लम करने वाली बीमारी है जॉइंट्स को और शरीर को दर्द को, कई बार फीवर भी आएगा, बहुत pain होगा, बॉडी भारी लगेगी, ऐसी या मल में से बहुत ज़्यादा दुर्गंध बदबू आएगी, कुछ काम करने का मन नहीं करेगा, सुबह उठने का मन नहीं करेगा, ये जो सारी तकलीफ़ें होती हैं वो एग्जैक्टली होती क्यों हैं? तो इसके बारे में माधव निदान नाम का जो आयुर्वेदिक ग्रंथ या पुस्तक है उसमें उन्होंने कुछ कारण बोले हैं जिन कारणों से ये बीमारी होती है। पहला कारण माधव निदान में माधव जी बोलते हैं कि विरुद्ध आहार। ऐसे लोग जो कि रॉन्ग फूड कॉम्बिनेशन खाने में बहुत इंटरेस्टेड रहते हैं, दूध खा रहे हैं उसके साथ नमक के आइटम है, लोग बोलेंगे पागल हो क्या, दूध में नमक कौन डालता है। आप चाय पीते हैं? जी हाँ, चाय में क्या होता है, दूध। दूध के साथ क्या खाते हैं, पराठा। पराठे में क्या है, तेल है, नमक है, मसाला है, या फिर बिस्किट खा रहे हैं, खाखड़ा, फाफड़ा, हलवा, पोहा, ये सारे जो आइटम मतलब जिसके अंदर नमक है ऐसे आइटम आप खा रहे हैं और दूध वाली चाय पी रहे हैं, क्या हुआ, विरुद्ध आहार। मिल्क शेक पीने में इंटरेस्टेड है, केला और दूध, क्या है, विरुद्ध आहार, ठीक है। या दही को गर्म करके खाने की आदत है, तो ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा विरुद्ध आहार खाते हैं, गर्मी गर्मी में थे बाहर, तुरंत एसी वाले टेम्परेचर में बीस के अंदर आ गए, ये सारे विरुद्ध आहार हैं, ये आपके अग्नि को मंद करते हैं और आमवात पैदा करता है। सेकंड, फिर माधव निदान जी ने बोला है ऐसे लोग जो अति स्निग्ध आहार खाते हैं। अति स्निग्ध क्या हुआ, दूध लिया, दूध चिकना है नेचर में, अब उसके अंदर डाल दिया दो चम्मच घी, क्या हो गया, अति स्निग्ध हो गया। पनीर चिकना है नेचर में, पनीर का पकौड़ा बना दिया, वो खा लिया, ठीक है। तो ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा ऑयली, बहुत ज़्यादा तला हुआ, बहुत ज़्यादा तेल घी, जिसके अंदर चिकनापन बहुत ज़्यादा, नॉनवेज नॉनवेज उसके अंदर भर भर के तेल वेल डालकर बनाकर खाते हैं, ऐसे लोगों को ये आमवात ज़्यादा होता है। फिर माधव जी ने बोला है कि ऐसे लोग जो ऐसी चीज़ें करते हैं जिससे अजीर्ण होता है, अजीर्ण मतलब खाना हजम नहीं होता, जैसे कि बहुत ज़्यादा पानी पीना, पानी तो अच्छा होता है, किडनी साफ कर देता है, तो इस नाम पे दिन में पाँच पाँच लीटर, आठ आठ लीटर, दस दस लीटर पानी पीते हैं। अभी कुछ दिनों पहले यहाँ पे मुंबई में ही मुंब्रा नाम की जगह है, वहाँ से एक पेशेंट आए थे जो दिन में बारह लीटर पानी पीते थे, डायबिटीज़ के पेशेंट थे और बारह लीटर पानी पीते थे। क्यों? सोचते थे कि किडनी साफ हो जाएगी। तो बिना प्यास के पानी पीना, जिससे कि अग्नि डाउन कर लेना, भूख नहीं है फिर भी खाना, बार बार खाना। सात बजे उठ के कुछ ड्राई फ्रूट्स खा लिए, आठ बजे चाय, नौ बजे नाश्ता, ग्यारह बजे फ्रूट जूस, एक बजे दही चपाती पर पराठा, फिर दिन में सो गए, फिर पाँच बजे उठ के कुछ और खा रहे, सात बजे थोड़ी सी चाय, आठ बजे खाना और दस बजे दूध। बार बार खा रहे हैं, खाने को हजम नहीं होने दे रहे हैं, तो ये आपको आमवात करेगा। फिर ऐसे लोग जिनको खा के तुरंत दिन में सो जाने की आदत है, दही वही पराठा वराठा खाया और मस्त दो तीन घंटे के लिए लेट गए, आमवात करेगा। ठीक, ऐसे लोग जो खाने के तुरंत बाद व्यायाम करते हैं, प्री वर्कआउट में कुछ तो चाहिए, तो मस्त निपटा लिया, कुछ खा लिया और आधे एक घंटे बाद जाके जिम कर रहे हैं, जबकि खाना हजम होने में आपको तीन से चार घंटे का टाइम लगता है, वो खाना हजम हुआ नहीं है या रात का खाना हजम नहीं हुआ है, सुबह उठे वर्कआउट चालू कर दिया। या ऐसे लोग जो बिल्कुल भी व्यायाम नहीं करते, ये सारे के सारे फैक्टर आपके शरीर में आमवात पैदा करने का काम करते हैं। तो आपको कैसे पता चलेगा कि आमवात आपको है कि नहीं? जो मेन लक्षण बोला, सुबह उठने पे बहुत ज़्यादा pain होगा, भूख नहीं लगेगी, बुखार आएगा, शरीर में भारीपन लगेगा, जो आपकी जॉइंट्स है वहाँ पे जो बिच्छू होता है ना, बिच्छू का डंक मारने जैसा, इस लेवल का pain होगा। थोड़ा गर्म पानी वानी में रखेंगे तो अच्छा लगेगा, तेल वेल लगाएंगे तो और दर्द बढ़ जाएगा। ये सारे लक्षण आमवात के हैं। तो इसमें इलाज क्या करना चाहिए? अब इस बीमारी में दो शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, आम और वात। पहला इंपॉर्टेंट किसको दिया गया है? आम को। सेकेंड इंपॉर्टेंट दिया गया है वात को। तो पहला नाम जो आम है उसका इलाज करना इंपॉर्टेंट है। केवल वात सुन के तेल वेल घसना चालू किया, घी खाना, गर्म कुछ खाना चालू कर दिया तो कोई फायदा नहीं होगा। तो आम का इलाज ऐसे बोला है कि पहले लंघन करो, लंघनम स्वेदनम तिक्त दीपनानी कटुनी च, ऐसे करके श्लोक आया कि पहले लंघन करो, पहले उपवास करो। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी जो खाया था वो हजम नहीं हुआ है और वो टॉक्सिन्स आपकी बॉडी को डैमेज कर रहा है, उसके ऊपर से आप और कुछ डालते जाएंगे तो वो तकलीफ करेगा। तो लंघन करो मतलब उपवास करो। पॉसिबल होगा तो 24 घंटे में दो ही बार खाओ, या जब तक खुल के भूख नहीं लगती तभी खाओ। और भूख लगने पर भी क्या खाओ? लघु आहार खाओ, मूंग का सूप पियो, चावल का पानी पियो, उसके अंदर सौंठ डाल के लो। खाने में कड़वी चीज़ें इंट्रोड्यूस करो, जैसे कि करेला है, परवल है, इस टाइप के आइटम, इनका सूप वूप बनाकर थोड़ा पीना चालू करो। क्यों? क्योंकि उससे अग्नि बढ़नी चाहिए। बिटर टेस्ट डोमिनेंट चीज़ें लीजिए, अगर वो खाएंगे तो आपकी अग्नि बढ़ेगी। तो जब तक आपका पाचन इंप्रूव नहीं होता आपको pain में कोई आराम नहीं होगा। आपको जितने pain किलर खाने हैं, एन एस ए I Ds खानी है या मलहम वलहम लगाने हैं, लगा लो। क्योंकि मेन कारण क्या है? आम। तो फास्टिंग करो, फास्टिंग कर करके फिर खाने में कड़वी चीज़ें खाओ, जब भूख लगे तभी खाओ, सूप वूप जैसे आइटम खाओ। ठीक, ये सारी चीज़ें उन्होंने बोली हैं। फिर आयुर्वेद में इसमें बोला है कि पंचकर्म करके, पंचकर्म करके जो भी टॉक्सिन्स, मतलब विरेचन नाम की एक चिकित्सा होती है, वो बहुत अच्छा काम करता है। तो आपके यहाँ पे जो भी आयुर्वेदिक सेंटर या पंचकर्म सेंटर होगा वहाँ जाइए, जब आपकी अग्नि अच्छी हो जाएगी तब विरेचन करके जो भी टॉक्सिन्स है उनको निकाल दीजिए।
और उसके बाद अगर आप औषधि खाते हैं तो ये बीमारी आपकी टोटली रिवर्स होने में आपको मदद मिलेगी। दवाइयों में बहुत सारी आयुर्वेद की दवाइयाँ हैं जो कि आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से पूछ सकते हैं। उनमें से कुछ मेडिसिन मैं आपको बोलता हूँ जो बेनिफिशियल होगी, जैसे कि अमृतोत्तर कषाय, इस नाम की एक दवा आती है। इस अमृतोत्तर कषाय में गिलोय है, हरड़ है और सुंठ है। ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा काम करता है अग्नि बढ़ाने में, दर्द कम करने में। तो 30 से 40 दिन के लिए 20-20 एम एल खाना खाने के बाद ये यूज़ किया जा सकता है। इस बीमारी में एरंड का तेल बहुत अच्छा काम करता है। तो दो चम्मच या एक चम्मच एरंड का तेल, दो चुटकी उसके अंदर सौंठ या जिंजर पाउडर, आधा ग्लास गर्म पानी में डाल के रोज़ सुबह खाली पेट पियेंगे तो थोड़ा सा आपको दर्द कम होने में मदद मिलेगा। जो आपको जोड़ों में दर्द हो रहा है वहाँ पे किसी भी प्रकार का तेल नहीं लगाना चाहिए। वैसे कई सारे गर्म तेल भी मिलते हैं, बट तेल अवॉइड कीजिए। उसके बदले जो बालू होती है, जो रेत होता है, वो रेत लीजिए, उस रेत को तवे पर सेकिए, एक कपड़े पे बांध लो और उस कपड़े से जो गर्म सेक होता है वो हल्का सेक करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से मदद मिलेगा। कब तक? जब तक आपका अग्नि अच्छा नहीं होता। एक बार अग्नि अच्छा हो जाएगा तब इसके बाद आप वहाँ पे तेल जो है, जैसे कि सरसों का तेल, तिल का तेल, विषगर्भ तेल, इस तरह की जो तेल हैं वो वहाँ पे आप लगाने के लिए आपकी बॉडी के हिसाब से जो भी सूटेबल होगा वो तेल आप देख सकते हैं। और इंटरनल औषधियों में गिलोय कमाल का काम करेगी, गिलोय और सुंठ ये कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा काम करेगा। अमृतोत्तर कषाय में तो है ही। आप नॉर्मली पाउडर भी चाहें तो एक चम्मच गिलोय का पाउडर और वन फोर्थ चम्मच सौंठ का पाउडर, इसको मिला के शहद में मिलाकर भी ले सकते हैं या डायरेक्ट गर्म पानी के साथ खाने के लिए ले सकते हैं, ये दर्द कम करेगा। और सिंहनाद गूगल जैसी आयुर्वेद की कई दवाइयाँ आती हैं जो एक एक गोली खाना खाने के बाद सुबह शाम यूज़ कर सकते हैं, वो फ़ायदेमंद रहेगा। और इस बीमारी को ख़त्म करने के लिए वैतरण बस्ती नाम का एक ट्रीटमेंट बोला गया है, जिसके अंदर इमली, गुड़, गौमूत्र, सेंधा नमक, ये सारी चीज़ें दी जाती है, जिससे कि बहुत जल्दी अच्छे से pain कम होने में मदद मिलता है। तो इतने सारे उपाय हैं, आप कर सकते हैं। बाकी आयुर्वेद में दवाइयाँ तो 200-500 से ज़्यादा अलग अलग टाइप के पाउडर है, कई सारे चूर्ण हैं, कई सारे तेल हैं, जो कि आप नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर को पूछ के कर सकते हैं। इसमें मसाले वाला खाना खाना ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा या ऐसी चीज़ें जो अग्नि बढ़ाने में मदद करती हैं। तो जैसे कि आपने मूंग का सूप बनाया तो मूंग का सूप पीने से अगर आपको दर्द बढ़ता है तो उसके अंदर सौंठ, काली मिर्च, पिपली जिसको त्रिकटु बोलते हैं, या हल्दी का तड़का लगा के ले सकते हैं, या हींग है वो बहुत अच्छा एक pain किलर का काम करता है। तो हींग को लेके जैसे कि आपने वन फोर चम्मच हींग ले लिया, थोड़े से घी में डाल के उसको सेक लिया, उसको आप मूंग का तड़का लगा के, मूंग का जो पानी है उसमें या फिर जो चावल का पानी है, इन चीज़ों में लगा के लेंगे तो ज़्यादा अच्छा। खाने में गेहूँ अवॉइड करना चाहिए, चावल अवॉइड करना चाहिए, कुकर का खाना बहुत बड़ा प्रॉब्लमेटिक चीज़ है, उसको अवॉइड करना चाहिए। उसके बदले जौ, जवार, बाजरा, इन सब की रोटी, मूंग की भाजी, करेला, परवल, इन सब की जो सब्जियां हैं या फिर बथुआ की जो सब्जी है, ऐसी चीज़ें अगर आप इंट्रोड्यूस करते हैं, 24 घंटे में दो बार खाना खाते हैं, तो घर में ही जो आपका दर्द है वो 40 से 50 परसेंट दर्द कम हो जाएगा। रिमेनिंग pain के लिए वो आपकी प्रकृति क्या है उस हिसाब से आपके जो भी पंचकर्म डॉक्टर हैं या आयुर्वेदिक डॉक्टर है वो डिसाइड करके क्या क्या ट्रीटमेंट करना है वो आपको गाइड करेंगे। तो ये बहुत ही कॉमन बीमारी है। आजकल मैक्सिमम लेवल का जो हमें pain देखने मिलता है वो आम वात डोमिनेंट ज़्यादा pain होता है, बजाय कि वात के कारण होने वाला pain. मतलब खाना हजम ना होकर होने वाला दर्द आजकल ज़्यादा देखने मिलता है, बजाय कि प्योर वात के कारण डीजनरेशन होने वाला pain. तो इसमें उपवास करना एक बहुत कमाल का ट्रीटमेंट है। तो वो इस वीडियो का मेन सार भाग है। ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और ऐसे कौन से टॉपिक पर आप वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।